हेलो दोस्तों, मैं उषा, स्वागत है आपका हमारे चैनल Real Review पे। दोस्तों वैसे तो आपने थंबनेल और टाइटल में देख ही लिया है, मैं आपके लिए एक नया फोन लेकर आ गया हूं जिसकी मैं अभी करने वाला हूं अनबॉक्सिंग। तो जल्दी जल्दी शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है और तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आपके लेटेस्ट वीडियो आते रहेंगे। चलिए इसे अनबॉक्स कर लेते हैं। ये है आ गया है फोन Redmi 9 Prime, जैसा कि आपने देखा है थंबनेल में। तो यहाँ पर ये रखने का मकसद है, यहाँ थोड़ा एड्रेस को छुपाना है तो इसलिए ये वाला रख दिए बिल। और यहाँ से हम कर लेंगे कट और इस तरह से हम थोड़ा सा इसे हम्म, थोड़ा कट लगाना होगा। और कट लगाने के बाद हार्ड रहता है तो यहाँ पर इस तरह से हम इसे कट कर देंगे। और ये हमारा फोन निकल कर आ गया सामने। और आप देख सकते हैं Redmi 9 Prime। अगर हम इसके बिल की बात करें तो बिल भी मैं आपको शॉर्ट करके दिखा सकता हूं। यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल 999 यानी नौ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये का बिल आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। ये देखेंगे आप बिल नौ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये का, यार अप्रोक्स दस हजार रुपये का ये बिल आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। तो अब हम चलते हैं सीधे बॉक्स की तरफ और बॉक्स में यहाँ पे देख लेते हैं Redmi 9 Prime यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे मिल जाता है बैटरी आपको जो है पांच हजार बीस एम एच की बैटरी, क्वाड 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 कैमरा मिल जाता है। और यहाँ अगर हम बैक की बात करें तो बैक में आपको देखने के लिए मिल जाता है यहाँ पर मीडियाटेक हीलियो का जी एटी प्रोसेसर आपको मिल जाता है, आपको गेमिंग मिल जाता, सॉरी ऑप्टिमाइज गेमिंग मिल जाता है आपको। और यहाँ कुछ आपको तेरह मेगापिक्सल का कैमरा दिख जाता है, ultra wide angle and micro lens के साथ। तो यहाँ पर चलिए अब हम देख लेते हैं ग्रीन की अगर बात करें तो यहाँ पर कलर की बात करें तो यहाँ देख सकते हैं मिंट ग्रीन कलर देखने के लिए मिल जाता है। चार चौसठ जीबी ये वेरिएंट है। चलिए इसे जल्दी से ओपन कर लेते हैं। दो कट करना होता है, एक इधर और ये एक इधर, दो सिल है। तो चलिए इसे ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद हम देख लेंगे अंदर क्या कुछ हमें देखने के लिए मिलता है। तो सबसे पहले एक बॉक्स मिल जाता है। तो ये शायद temper glass sorry back cover का ही रहता है, जैसा कि जनरली सभी फोन में आजकल देखने के लिए मिल रहा है। तो चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाता है बैक कवर। सबसे पहले यहाँ पर आपको मिल जाता है सिम इजेक्टर टूल और यहाँ मिल जाता है बैक कवर। इसके साथ एक ये यूजर गाइड है जो कि आज तक कभी पढ़ा नहीं, तो ये यूजर गाइड आपको देखने के लिए मिल जाता है। और बैक कवर की क्वालिटी अच्छी ही होगी क्योंकि ट्रांसपेरेंट में ये बेहतर है। चलिए फर्स्ट टाइम आपको जब आपके पास कुछ भी नहीं है तो ये लगाने के लिए बेहतर है और क्वालिटी अच्छी रहती है सॉफ्ट वाले में, ट्रांसपेरेंट है। चलिए अब देख लेते हैं फोन को। फोन में एक चीज थोड़ी सी कमी है जो आप यहाँ पे देख रहे हैं, एक डॉट मतलब ये किस टाइप का यहाँ पर छेद आपको देखने के लिए मिल जाता है, ये बहुत गलत है, ये नहीं होना चाहिए, पता नहीं किस वजह से यहाँ पर ये हल्का सा कट टाइप का देखने के लिए मिल जा रहा है। तो चलिए अब हम फ़ोन को ओपन पर डाल देते हैं और ऑन करने के लिए यहाँ ऑन पर लगा देते हैं और साइड कर देते हैं जब तक ये ऑन होता है। और हम देख लेते हैं बॉक्स में और कुछ क्या कुछ हमें देखने के लिए मिल जाता है। ये कार्ड है और हम देख लेते हैं चार्जर को। गर्मी बहुत ज़्यादा है और देख रहे हैं आप मेरा पसीना जो है मेरे हाथों में भी लग रहा है। तो चार्जर हम देख लेते हैं और आप यहाँ पर चार्जर देख लेंगे, फाइव वोल्ट टू एम्पेयर का चार्जर आपको सॉरी देखने के लिए मिल जाता है। और वाट यहाँ पर कुछ नहीं दिया हुआ है। चलिए शायद ये 18 वाट का चार्जर होगा। और यहाँ पर हम देख लेते हैं इसका ये कि इसके साथ केबल कौन सा मिला है। तो ये आप देख सकते हैं टाइप सी चार्जिंग केबल मिल गया है, जो कि बेहतर है क्वालिटी की अगर बात करें तो। अब हम हमारा फ़ोन सेटअप कर लेते हैं, उसके बाद हम आपसे मिलते हैं। तो फ़ोन अब हो गया है पूरी तरह सेटअप, और सेटअप होने के बाद हम देखेंगे कि यहाँ जो है पहले ही हमें देख लेना था, यहाँ एक लेमिनेशन मिल जाता है जो कि लाइट लेमिनेशन यानी हल्का लेमिनेशन टाइप का मिल जाता है। इसके ऊपर अगर आप वक्ती टेम्पर ग्लास नहीं लगाते हैं तब भी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा कि सेफ्टी कुछ मिल जाएगा, स्क्रैच से बचेगा। अगर हम बैक साइड की बात करें तो बैक साइड में आप देख सकते हैं ये फिंगर पे जैसे जिस तरह के लाइनिंग होते हैं उस तरह का लाइनिंग आपको देखने के लिए यहाँ पर मिल जा रहा है। और ये कैमरा वाला है यहाँ इस एरिया में थोड़ा एक सर्कल टाइप का जहाँ पर ये लाइनिंग देखने के लिए नहीं मिला, यानी रफ टाइप का है जो आपको ग्रिप देता है, अच्छा ग्रिप देता है। फिंगर में जिस तरह से आपको लाइनिंग होती है ना उस तरह का लाइनिंग यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। कैमरा, ट्रिपल कैमरा और फिंगरप्रिंट सेंसर आप तो यहाँ देख ही रहे हैं। चलिए अब हम देख लेते हैं डायरेक्ट इसके कैमरे के कैमरे की क्वालिटी क्या है वो हम यहाँ पर देख लेते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं यहाँ से एक बैक कैमरे का फोटो लेकर के देख लेते हैं। तो बैक कैमरे में हम एक फोटो ये रहा, इसका एक क्लिक करके देखते हैं किस टाइप का रहता है। ये थोड़ा धुंधला टाइप का आ गया जल्दीबाजी में। फोकस करके अगर हम लेते हैं, इस इसको लेते हैं अगर फोकस करके, हम्म तो इस तरह का आप देखते हैं।
बन गया वीडियो।
इसको जूम करके देख लेते हैं, क्वालिटी आप देखेंगे कि कैमरा की क्वालिटी कैसी है। अब हम देख लेते हैं फ्रंट कैमरा को। तो फ्रंट कैमरा जैसा कि आप देख रहे हैं पसीना बहुत चल रहा है और यहाँ पर हम हाँ एक फ्रंट कैमरा का हम फोटो लेकर के आपको दिखाते हैं कैसी किसकी क्वालिटी आ रही है। और ये रहा मेरा फ्रंट कैमरे का फोटो। तो आप देख सकते हैं, इसको ज़रा जूम करके हम दिखाएंगे और किस टाइप का दिख रहा है वो यहाँ पर आप देखेंगे।
मेरे चेहरे पे पूरी लाइट पड़ रही है और कैमरे में क्वालिटी कैसा दिख रहा है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ढेर सारा लाइक दें, कमेंट करें और वीडियो को शेयर करें। बाकी के इसके वीडियो जल्द ही आपको मिलते रहेंगे। धन्यवाद।